वैसे तो इंसान आज अंतरिक्ष में चांद और मंगल तक भी पहुँच गया है लेकिन फिर भी इतने एडवांस होने के बावजूद भी हमारी धर्ती पर ही ऐसी ना जाने कितनी रहसे में ही घटनाएं होती रहती हैं जिनके बारे में हमें कुछ खास जानकारी भी नहीं होत यहां तक कि ऐसा भी हो सकता है कि इन घटनाओं के बारे में आपने अपनी जिन्दगी में कभी सुना भी ना हो तो आईए एक नजर डालते हैं प्राकरती की कुछ ऐसी ही घटनाओं पर जिने देखकर आपके रोंग्टे खड़े हो जाएंगे आपको भी आसमान में चमकते सितारे काफी अच्छे लगते होंगे और इनकी रोशनी में तो समुन्दर की लहरे मन को एक अलक्सी संतुच्टी देती हैं लेकिन अभी जो आप नजारा देखने जा रहे हो इसे आपने आज से पहले ना तो कभी देखा होगा और ना ही कभी स घटना है जिसके पीछे एक शुष्षम जीव होता है जिसका नाम है प्लैटोन इनके अंदर किसी तरहा का एक कैमिकल मुझूद होता है और ये जीव जैसे भी किसी चीज के संपर्क में आता है तो वो कैमिकल रिलीज होकर जगमगाने लगता है जिसकी वज़ा से समुन्द में ये द्रिश्य उत्पन होता है ये घटना बहुत रेर होने के साथ साथ काफी शांदार भी दिखाई देती है हेल्स्ट्रॉम जब भी कभी बारिश होती है तो हम सभी उमीद करते हैं कि काश बारिश किन बुंदों के साथ आस्मान से ओले भी बरसने लगे लेकिन अभी जो मंजर आप देखने वाले हो उसे देखने के बाद आप अपनी पूरी जिन्दगी में कभी ऐसी किसी चीज की उमीद नहीं रखोगे बात है दो हजार अठारा की जब अरजंटीना के लोग रोज की तरह ही अपने काम काच कर रहे थे और तभी अचानक से वहां का मोसम ख देखी सकते हो ये ओले साइज में टैनिस बोल्स से भी जादा बड़े थे जिन्ने देखकर आप खुदी अंदाजा लगा सकते हैं कि इनकी चपेट में आने वालों का क्या हाल हुआ होगा प्राकरती के ऐसी घटना दुनिया भर में पहली बार रिकोर्ड की गई थी और इन बोल्स का अकार भी लगातार बढ़ता ही जा रहा था जिसने ना जाने कितने ही लोगों के घरों के शीशो गाडियों और यहां तक की कीमती समान को नुकसान पहुँचाया था तो वहीं कुछ लोगों को काफी चोट भी आई थी जाइंट क्रैक पुरानी गाथाओं में लि दिन प्रती दिन लगातार बढ़ती ही जा रही है अब चाहे भारत हो या दुनिया का कोई और को ना हर जगा प्रिद्वी पर अचानक से विशाल दरारों को देखे जाने की खबरे लगातार सामने आ रही है जिने आज से पहले ना तो किसी ने अभी तक कभी देखा था और हो सके तो संभल जाओ क्यूंकि हाल ही में धरती पर नाटकिया रूप से काफी बड़े बड़े परिवर्तन देखने को मिल रहे हैं और वर्तमान समय में तो धरती पर इतनी गहरी इतनी बड़ी दरारे देखने को मिली हैं जिनके एक्स्प्लेनेशन्स विज्यानिकों के पा ये डिस्क किसी और चीज से नहीं बलकि सक्त बरफ से बनी होती है ठंड के बढ़ते ही जब भी कभी नदियां जमने लगती है तो उसके नीचे से बहता हुआ पानी बरफ को काड़ते हुए ऐसी एकदम सटीक गोलाकार डिस्क या फिर कहें तो बरफ के पईये का निर्मान क करता है और ये डिस्क काफी ज़्यादा मजबूत भी होती है जिसके उपर लोग खड़े होकर इसका लुक भी लेते हैं सेल स्टोन युनाइटिट स्टेट में स्थित एक जगा है देथ वैली जहां का तापमान दुनिया की किसी और जगा से काफी ज़्यादा होता है बस इ आप ही बीना किसी के चुवे आगे की और चलने लगते हैं जिसके सबूत इसके पीछे बने एक घसीटने के निशान बया करते हैं सच में प्राकरती काफी रहसे में है तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो मुझे कोमेंट्स में जरूर बताना और अगर पसंद आया